हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। इस समय फिर से देश में सरकार द्वारा लागू किए गए एक नए कानून के बारे में चर्चा है। उस कानून का नाम है C A A citizenship amendment act. क्या है ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और इसको लागू होने के साथ साथ ही देश भर में विरोध क्यों चालू हो जाता है, खासकर पूर्वोत्तर राज्यों में विरोध क्यों चालू हो जाता है, उसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सी ए ए, इसका पूरा नाम है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। यह नागरिकता संशोधन विधेयक 2016 में संसद में पेश किया गया था। इस जो विधेयक को, इस बिल को लोकसभा में 10 दिसंबर 2019 को पास किया गया। अगले ही दिन राज्यसभा में 11 दिसंबर 2019 को पास कर दिया गया और इस विधेयक को राष्ट्रपति की संस्तुति 12 दिसंबर 2019 को मिल गई। तब से यह कानून बन गया। जब यह कानून बना था उसी समय भारत में बहुत ही प्रोटेस्ट हुआ था। पूरे भारत में, खासकर पूर्वोत्तर में और दिल्ली के कई जगहों पर बहुत ही धरना प्रदर्शन और विरोध हुआ था। तब इस कानून को स्थगित कर दिया गया था, स्टे रोक दिया गया था और सरकार के ये मैनिफेस्टो में एक कानून था, लागू करना इसको था। इसलिए सरकार ने चुनाव से कुछ दिन पहले चुनाव की चुनावी घोषणा, चुनाव की डेट निर्धारित घोषणा होने के या आचार संहिता लागू होने के दो दिन पहले ही इसको फिर से लागू कर दिया है। तो यह चुनाव, <clears throat> यह जो एक्ट है इसको 11 मार्च 2024 को केंद्र सरकार ने आज अधिसूचना जारी करते हुए फिर से लागू कर दिया है। क्या होता है C A C A act जो है वो कानून है, उसके तहत क्या प्राविधान है? तो उसके तहत यह प्राविधान है कि तो भारत के जो पड़ोसी देश हैं तीन, उनका नाम है पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश, जो कि अपने आप को इस्लामिक स्टेट, इस्लामिक धर्म की कंट्री या राष्ट्र बताते हैं। इन तीनों देशों से भारत में, इन तीनों देशों से भारत में आए हुए इन छह धर्मों को मानने वाले लोग, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई, जो लोग इन छह धर्मों को मानते हैं और वह लोग इन भारत के तीन पड़ोसी देशों पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में रह रहे थे। वहाँ पर धार्मिक प्रताड़ना के कारण यह लोग 31 दिसंबर 2014 से पहले अगर भारत में आ गए हैं और तब से भारत में ही निवास कर रहे हैं तो हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई इन छह धर्मों के लोगों को भारत सरकार नागरिकता प्रदान करेगी। नागरिकता प्रदान करने के साथ ही वह भारत के संवैधानिक, जो भारत के संविधान में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक नागरिकता का प्राविधान है, उसके अंतर्गत आ जाएँगे, जिससे वो भारत सरकार द्वारा मिलने वाले प्रत्येक लाभ के पात्र हो जाएँगे। तो भारत सरकार एक नया कानून ला करके हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन और पारसी इन छह धर्म में के जो लोग इकतीस दिसंबर 2014 से पहले भारत में आ गए हैं, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश में प्रताड़ना को सहते हुए भारत में आ गए और तब से भारत में ही रह रहे हैं, उनको नागरिकता प्रदान करेगी। अब पूरे भारत में इस कानून का विरोध क्यों हो रहा है? क्योंकि ये कानून तो अच्छा है, नागरिकता देने का कानून है, मगर इसमें विरोध इसलिए हो रहा है क्योंकि इसमें मुस्लिम को, मुस्लिम धर्म को शामिल नहीं किया गया है। मुस्लिम धर्म को शामिल नहीं किया गया है, इसलिए भारत में इसका विरोध हो रहा है। अब इसमें शामिल क्यों नहीं किया गया है? सरकार का मानना है कि जो तीन देश अपने आप को मुस्लिम राष्ट्र बताते हैं, उनमें मुस्लिमों, उन राष्ट्रों में मुस्लिमों में अत्याचार, धर्म को लेकर प्रताड़ना नहीं की जाएगी, इसलिए वह अपने देश में ही नागरिकता पा चुके होंगे और वो रह रहे होंगे। तो जो लोग पाकिस्तान, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से भारत आए हुए हैं, वह मुस्लिम कम्युनिटी के नहीं, अदर छः कम्युनिटी के प्रताड़ित लोग हैं और जो भारत में आके रह रहे हैं, उनको भारत सरकार नागरिकता देने का काम करेगी। आशा करता हूँ CAA के बारे में आपको पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।